बालों का टूटना, बालों का गिरना, कंघी में भर भर कर बाल आना, बालों का समय से पहले सफेद होना, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, बाल घने नहीं हो रहे हैं, ये बालों की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं ये सारी दूर हो जाएंगी। जो प्रयोग हम आपको बताने जा रहे हैं, अगर आपने ये प्रयोग कर लिया और हम जो आपको घर पर ही पूरी तरह से आयुर्वेदिक और शुद्ध तेल बनाना बताने जा रहे हैं, अगर आपने ये तेल बनाकर बालों पर लगा लिया तो आप यकीन मानिए कि बालों की ये सारी समस्याएं खत्म होना शुरू हो जाएंगी। बाल लंबे भी होंगे, बाल घने भी होंगे, मजबूत भी रहेंगे, बालों की रूट्स भी मजबूत होंगी, बालों में चमक आएगी, बाल टूटना बंद हो जाएंगे, बाल असमय सफेद नहीं होंगे, बाल दोमुहे भी नहीं होंगे, बालों की सारी तकलीफें दूर होंगी। चलिए हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है। आप रोज रात को एक चम्मच आंवले का पाउडर लें, उसे एक गिलास साफ पानी में डालकर अच्छे से घोल दें, फिर उसे ढककर पूरी रात के लिए रख दें। सुबह इस पानी को छान लें और सुबह खाली पेट यानी बिना कुछ खाए इस पानी को पी लें। रोज आप ये प्रयोग करना शुरू कर दें। इससे आपके बाल मजबूत होंगे, बालों में जो भी कमजोरियां हैं वो दूर हो जाएंगी, बाल लंबे होना शुरू हो जाएंगे, बाल टूटना भी बंद हो जाएंगे, बालों की जितनी भी तकलीफें हैं वो सारी दूर हो जाएंगी। ये अंदर से बालों की रूट्स को मजबूत करेगा और बालों को स्वस्थ बनाएगा। इससे आपका पेट भी ठीक रहेगा, आपका हाजमा दुरुस्त रहेगा और आपकी त्वचा को भी तमाम फायदे मिलेंगे। अब अगर आप बालों में केमिकल युक्त तेल लगा रहे हैं तो इन तेलों को भी लगाना बंद कर दीजिए। बालों में आपको जो तेल लगाना है उसे बनाने का बिल्कुल आसान तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं। इस तेल को आप घर पर ही बना सकते हैं। यही तेल आपको बालों में लगाना है, जो पूरी तरह से आयुर्वेदिक और शुद्ध होगा। इसके लिए आप एक लीटर नारियल का तेल लें और लगभग आधा किलो ताज़े आंवले लें। ताज़े आंवले आप बाजार से खरीद सकते हैं। अब इन आंवलों को काट कर इनकी गुठलियां निकालकर हटा दें और इनके छोटे-छोटे पीस बना लें। तेल को एक कढ़ाई में लेकर उसमें ये आंवले मिला दें और इस तेल को धीमी-धीमी आंच पर पकाएं। जब आप इसे पकाएंगे तो इसमें से झाग निकलेगा, क्योंकि आंवले का रस और तेल जब एक साथ मिलकर पकेंगे तो इसमें झाग निकलेगा। इस झाग को लेकर आप परेशान न हो, ये झाग धीरे-धीरे कम होते-होते बनना बंद हो जाएगा और जो आंवला है वो पूरी तरह से पक जाएगा। आंवले के जो विटामिन्स हैं उनका जो असर है वो पूरी तरह से तेल में आ जाएगा। ध्यान रहे कि इस तेल को जलाना नहीं है, बस इसे इतना पकाना है कि इसमें मिले आंवले पूरी तरह से पक जाएं और उनका असर तेल के अंदर आ जाए। अब इस तेल को बारीक छन्नी या किसी साफ क्लॉथ से छान लें, जिससे आंवला अलग हो जाए और तेल अलग हो जाए। अब इस तेल को एक शीशी में भरकर रख लें।
जब भी आपको बालों में तेल डालना हो तब आप इसी तेल का इस्तेमाल करें। इससे आपके बालों की सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी, क्योंकि आप आंवले का सेवन भी कर रहे हैं, जो आपको अंदर से लाभ पहुंचा रहा है, आपके बालों को अंदर से ठीक कर रहा है और आप आंवले से बने तेल को बालों में लगा भी रहे हैं। इससे आपको इतना फायदा होगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। आप खुद हैरान होंगे। आप देखेंगे कि जो फायदा आपको महंगे महंगे तेलों से नहीं मिला, जो फायदा आपको मेडिसिन्स खाने से नहीं मिला, वो कमाल इस छोटे से प्रयोग ने कर दिखाया। लगातार आप इस प्रयोग को करके देखें, आपके बाल लंबे भी होंगे, घने भी होंगे, काले भी होंगे, मजबूत भी होंगे, बाल असमय सफेद भी नहीं होंगे, बालों को सही पोषण मिलेगा, बाल दोमुंहे भी नहीं होंगे। इस तरह से आपके बालों की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी, बाल पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लगातार ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.